नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल पे, जिस पर आपको एकदम सही जानकारी सबसे पहले दी जाती है। हम बात करने वाले हैं नीट एग्जाम को लेके। आप सभी को पता है कि नीट एग्जाम को लेके कितना बड़ा मसला यहाँ पे बना हुआ है। मतलब लगभग बंदे ये चाहते हैं कि एग्जाम है वो रिकंडक्ट होना चाहिए, और कुछ बंदे ये भी चाहते हैं कि भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा मतलब तकलीफ है एक प्रकार से हम बोल सकते हैं, क्योंकि जो बच्चे पहले तैयारी कर चुके हैं, जिन्होंने पहले मेहनत कर ली है, वो अब नहीं चाहते कि भी फिर से उनको मेहनत है वो करनी पड़े। और हो सकता है उनको ये भी लग रहा है कि भाई हो सकता है अब की बार उनकी किस्मत भी काम ना करे तो अच्छे नंबर भी ना आए, तो मतलब ये तो होता है भाई। देखो कोई भी चीज़ हो, दो पक्ष तो बनते ही हैं, तो इसमें भी दो पक्ष है वो बच्चों के बने हुए हैं। कुछ ये चाहते हैं कि भाई रिकंडक्ट होना चाहिए और कुछ ये चाहते हैं कि रिकंडक्ट नहीं होना चाहिए। लेकिन रिकंडक्ट होगा या नहीं होगा ये तो देखो सुप्रीम कोर्ट पर, मतलब फाइनल अभी सुप्रीम कोर्ट पे ही सब कुछ निर्भर करता है, क्योंकि एनटीए है वो तो मतलब अजीब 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 सी जो मतलब रिप्लाई है वो दे रहा है। आज उनका जो रिप्लाई आया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए आप, और फिर मैं बताऊंगा कि जो आज पिटीशन है वो कितने बजे तक है वो लगाई जाएगी। ये देखिए कि NTA NEET 2021 entrance exam cheating case can not be called leak से एनटीए। मतलब इनकी नज़र में जो अगर चीटिंग होती है तो वो लीक नहीं माना जाएगा। अगर मतलब कोई व्हाट्सएप पे भेज देता है तो वो लीक नहीं माना जाएगा। मतलब गजब गजब आदमी है यार एनटीए में। एक और अपडेट है वो देखिए आप, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो भाई कमाल की बात है, नीट में नकल दो और सॉल्वर गिरफ्तार, अब तक महिला अभ्यर्थी समेत 11 पकड़े गए हैं। ऑनलाइन आंसर की सर्च करने के पाँच हज़ार रुपये लेते थे नकल कराने वाले। वाह वाह, मतलब अच्छी गजब कमाई है इसमें भी हो रही थी। पाँच हज़ार रुपये नकल मतलब जो कराने वाले सर्च करने वाले ये पाँच पाँच हज़ार रुपये तक लेते थे। इसके अलावा एक और अपडेट है वो भी देख लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कि पुलिस के हाथ लगी सोलर गिरोह के सगर सरगना पीके की तस्वीर। ये बंदे हैं वो पकड़े गए हैं, वो यहाँ पे आप देख सकते हो। ये है वो पीके उर्फ नीलेश, ये बंदा पकड़ा गया भाई। और अब मतलब ये मैन इनका सरगना था, मास्टरमाइंड था, और ये पकड़ा गया है। अब सब कुछ क्लियर है, वो हो जाएगा।